Welcome to all of you. आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज का जो सेशन है उसमें हम लोग नए नेटवर्क के ऊपर फोकस करेंगे। अभी तक का जो हमने सेशन तय किया था उसमें हमने ये चीज़ तो देखी थी कि ट्रेडिशनल नेटवर्क क्या होता है और उसमें हम लोगों ने नए नेटवर्क का एक कंपेरिजन भी थोड़ा सा देखा था। नए नेटवर्क में हम उसको एक बार रिपीट भी करेंगे थोड़ा सा। और नए नेटवर्क का जो डेवलपमेंट है वो सन 2005 में हमारे इंडियन नेटवर्क में आया। सैम पित्रोदा जो हमारे देश के टेलीकॉम टेक्निकल एडवाइज़र रहे हैं और आज भी हैं, और ये 1984 में हमारी तत्कालीन जो प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी, ये उड़ीसा में पैदा हुए थे सैम पित्रोदा, और अमेरिका में 1980 से लेके 1984 के बीच में काफ़ी पॉपुलर रहे। तो इंदिरा गांधी जब अमेरिका विजिट पे गई थी तो उन्हें इस बात की जानकारी लगी, तो उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि जो भी डेवलपमेंट आपने यूएस में किया है वैसा ही डेवलपमेंट हमारे देश के अंदर भी कीजिए, अपने देश के अंदर भी कीजिए। उनके रिक्वेस्ट पे वो इंडिया आए और जब इंडिया आए तो नवंबर 1984 का समय था। उस समय हमारे जो प्रधानमंत्री थी उनका आप सभी जानते हैं कि इकतीस अक्टूबर को उनका मर्डर कर दिए थे। उसके बाद जो हमारे देश के प्रधानमंत्री बने वो राजीव गांधी थे। राजीव गांधी से लेके अभी आज तक के हमारे जो देश के प्रधानमंत्री रहे, अलग-अलग कितने प्रधानमंत्री बदले, इंडियन टेलीकॉम और कंप्यूटर के जो बैकग्राउंड एडवाइजर रहे वो सैम पित्रोदा रहे। सैम पित्रोदा को एक और उपाधि भी दी गई। He is the known as the father of telecom of India and he is the also father of the computing program of India. वो दोनों चीज़ों के लिए उनके संज्ञान में दिया गया था और अभी पिछले साल ही वो सेवानिवृत्त हुए हैं। तो उस केस में आ, फिर उनको अब अब जैसा कि सभी को मालूम है कि उन्होंने अब कांग्रेस साथ ज्वाइन कर लिया है, लेकिन उसके पहले वो बिल्कुल न्यूट्रल भाव से एक सिविल सर्वेंट की तरह Indian telecom structure, Indian computer development centre या इंडिया के बैकग्राउंड में जो भी क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर बोलते हैं हम लोग, IT critical infrastructure, उसके पीछे उनका बहुत बड़ा हाथ रहा है। लेकिन वो चूंकि आराम से काम करते रहे और वो इस तरह का मतलब हल हो हल्ला वाला नहीं था, तो हमें पता भी नहीं चला और बहुत सारे लोग आप लोगों में से हो सकता है कि नाम भी नहीं जानते। तो उन्होंने एक सलाह सन 2005 में जो हमारे तत्कालीन प्रधानमंत्री थे मनमोहन सिंह जी को, कि देश के अंदर अगर आप इंटरनेट चलाना चाहते हैं, हर एक व्यक्ति के हाथ में टेलीफोन देना चाहते हैं और शहर को और इंडिया को एक नए कम्युनिकेशन सिस्टम में बांधना चाहते हैं तो आपको नए तरह के डिवाइसों का प्रयोग करना पड़ेगा। तो इसके लिए उन्होंने जिस चीज़ का प्रयोग किया वो राउटर्स के प्रयोग किए गए और जो राउटर्स थे वो आपके लगाए गए। ये तीन तरह के राउटर हमारे यहाँ यूज किए गए। राउटर एक बहुत बड़ा डिवाइस होता है और तीन तरह के राउटर हमारे पास यूज हुए और राउटर का एक दूसरा नाम भी होता है मिनी सुपर कंप्यूटर। तो जो राउटर प्रयोग किए गए उनका नाम अलग अलग रखा गया। जो काफ़ी पावरफुल राउटर था, काफ़ी एफिशिएंसी वाला राउटर था, जो कि सबसे पहले BSNL ने ही as a government, as a public servant के रूप में इसका इस्तेमाल किया। तो कोर राउटर जो ट्वेल्व थाउजेंड सीरीज का था वो इस्तेमाल किया गया। उस समय एक एक राउटर की कीमत दो दो करोड़ रुपए की थी, सन 2005 की मैं बात कर रहा हूँ, और देश के अलग अलग क्षेत्रों में बिछाया गया। जो सीरीज है, जैसे कि हम लोग स्कूटी खरीदते हैं, बाइक खरीदते हैं ना, अस्सी सीसी का है, हंड्रेड सीसी का, तो बाय डिफॉल्ट होते तो वही चीज़ है, लेकिन उनकी एफिशिएंसी बढ़ती चली जाती है। लेकिन एफिशिएंसी बढ़ने से पेट्रोल भी आप या डीजल भी जो भी हम यूज करते हैं फ्यूल, वो कम भी होता है। तो ऐसा नहीं है, अगर हम राउटर की एफिशिएंसी बढ़ा रहे हैं तो बिजली का खर्चा भी ज़्यादा हो जाएगा, उसका मेंटेनेंस भी ज़्यादा होगा, बहुत सारी चीज़ें होती है। लेकिन देश को, चूंकि हमारा देश के अंदर जो पॉपुलेशन है बहुत ज़्यादा है, तो इस पॉपुलेशन को ध्यान में रखते हुए पूरा का पूरा जो डेवलपमेंट किया गया उस हिसाब से देश के तीन कैटेगरी के राउटर बनाए गए। पहला राउटर कोर राउटर यूज किया गया जो ट्वेल्व थाउजेंड सीरीज का था। दूसरा राउटर जिसे हम लोग प्रोवाइडर एज राउटर कहते हैं, इसे पी राउटर कहते हैं। और तीसरा बड़ा पॉपुलर नाम है I S P router. I S P का मतलब इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, जैसे B S N L, Reliance, Tata, इन्हें I S P कहा जाता है, ठीक है। और तीसरा जो राउटर यूज किया गया उसका नाम था कस्टमर एज राउटर। ये बिलो सेवन सिक्स जीरो के नीचे के राउटर यूज किए गए। तो ये जो ऊपर वाला जो राउटर है इसकी कीमत करीब दो करोड़ थी, इसकी कीमत पचास लाख से वन करोड़ के बीच में थी। और जो नीचे वाला जो राउटर है इसकी कीमत हमारी करीब आपका अब पाँच लाख तक नीचे तक आते थे, अब तो दो दो ढाई लाख के भी आने लगे, ठीक है। और ये जो राउटर लगाए गए आपके स्क्रीन पे है, सबसे पहले कोर राउटर लगाया गया और कोर राउटर इसे नेशनल राउटर बोलते हैं। और इसे हमने कहाँ कहाँ लगाया, इसे हमने लगाया दिल्ली में, बेंगलोर में, और इन सभी राउटरों को ये जो आप देख रहे हैं ऑप्टिकल फाइबर से जोड़ा गया है, ठीक है ना। तो अगर ये आप सभी से पूछूं कि ये कौन सा टोपोलॉजी में है तो क्या आंसर होगा, चैट में बताएं तो ज्यादा अच्छा लगेगा। टोपोलॉजी का मतलब कौन कौन से होते हैं, स्टार, ब्रिज, मेश, यही सब होते हैं ना टोपोलॉजी। तो आपने कहीं ना कहीं पढ़ा होगा। अगर सारे राउटर्स को, राउटर मतलब मिनी सुपर कंप्यूटर, अगर सारे कंप्यूटरों को इस तरह से जोड़ा जाए, अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, एक कंप्यूटर ही सबको मानिए क्योंकि मिनी सुपर कंप्यूटर है, ये कौन सा टोपोलॉजी, आप में से चैट में जो भी आपको लगता है please write down. Keshav star बता रहे हैं, अनुप्रिया मेश बता रही हैं, ठीक है, तो जो स्टार बता रहे हैं थोड़ा सा कहीं ना कहीं कंफ्यूजन हो गया। अनुप्रिया से कितने लोग सहमत हैं? अनुप्रिया जो बोला मेश टोपोलॉजी में क्या होता है, हर एक डिवाइस दूसरे से जुड़ा होता है, ठीक है ना, तो नो डाउट। तो बाकी जिन्होंने स्टार लिखा तो वो शायद अब इस चीज को पकड़ पाते। क्यों किया गया? क्योंकि नेशनल लाइन था। अगर ये नेशनल लाइन का मतलब है कि अगर हम इसमें से एक भी ब्रेक होगा ना, तो एक भी वायर कटेगा तो हमारे पास दूसरा ऑप्शन है, क्योंकि ये लाइन हम बंद कर ही नहीं सकते। अगर ये लाइन बंद होगा तो पूरे इंडिया का इंटरनेट या टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम जो है पूरा का पूरा बंद हो जाएगा, ठीक है। तो इस लाइन को बंद ना हो ऐसी व्यवस्था किया जाए। तो अभी मैंने सिंगल वे का बनाया नहीं कि रियली में क्या होता है, दो दो custom core router minimum use किए गए और सब आपस में मेश टोपोलॉजी से दिए गए। तो ये जो है इसको नेशनल लाइन बोलते हैं, इसको अलग अलग लाइन है, I P M P L S core भी बोलते हैं, और इसका दूसरा नाम है N I B core, M I N I B two core network. पुराने वाली लाइन जो हम लोग अभी डिस्कस कर रहे थे, जिसके बारे में हमने अभी तक पढ़ा, उस पे जो हम इंटरनेट दिया उस टेलीफोन लाइन को, उसको हम लोगों ने एन आई बी वन का नाम दिया, नेशनल इंटरनेट बैकबोन वन। अभी जो नई लाइन है इसको एन आई बी टू है, क्योंकि इससे एक नए हिंदुस्तान का, एक नए इंटरनेट सर्विस का शुरुआत किया गया। तो ये जो लाइन है बाय डिफॉल्ट गवर्नमेंट कभी भी प्राइवेट ऑपरेटर को नहीं देगी। बाय डिफॉल्ट अभी करंटली ये BSNL द्वारा हैंडल किया जा रहा है। कई जगह पीपीपी मॉडल कॉन्सेप्ट जरूर यूज किया गया, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट ही BSNL, लेकिन ओवरऑल जो ओनर है वो BSNL कह सकते हो या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कह सकते हो। अब आता है सेकेंड राउटर जो आप लोग को इंटरनेट देते हैं, आईएसपी, ठीक है ना। तो ये जो आपका सेकेंड राउटर है ये आईएसपी है, BSNL, Reliance, Tata like this, ठीक है ना। इसको हम पी भी बोलते हैं, पी भी बोलते हैं और आईएसपी भी बोलते हैं, ठीक है। और तीसरा राउटर यूज किया जाता है लोकल लेवल पे, जिसे हम लोग कस्टमर एज राउटर कहते हैं। कस्टमर एज राउटर कौन सा होता है? आपके कॉलेज में डेफिनेटली आप सभी को इंटरनेट दिया गया होगा। आज आप लोग फोर जी यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो आप सब by default ultimately local base पे आप कस्टमर एज राउटर पे, जियो पहली कंपनी थी जब कस्टमर एज राउटर पे स्विच लगाकर ये स्विच लगाया गया और उसने इसको टावर लगाने की परमिशन दी गई और फिर उसने यहाँ पे इंटरनेट दे दिया अपने मोबाइल फोन से, ठीक है। 2016 में जियो एक फर्स्ट लाइन को परमिशन गवर्नमेंट ने कहा कि भाई चलो इस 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 लाइन पर हम पहली operator company, private operator company को देते हैं अपना वो फोर जी जो भी नया डाटा लाया हुआ है या जो भी नई टेक्नोलॉजी लाया हो उसकी मदद से लोगों को इंटरनेट देगा। तो इस वाली जो नई लाइन है, ये जो भी आप देख रहे हैं, इस पर इंटरनेट फर्स्ट है। पुरानी जो लाइन थी जिसपे हम लोगों ने अभी बात किया, उस पे क्या था कि टेलीकम्युनिकेशन फर्स्ट था, बातचीत करना एक प्रेफरेंस था। लेकिन नई लाइन पे हमने आपको इंटरनेट फ़र्स्ट है, बात करना सेकंड। अभी करंट टाइम में हम लोग क्या कर रहे हैं, आपस में बात कर रहे हैं, लेकिन इसकी पीछे जो बैकग्राउंड है पूरा का पूरा इंटरनेट है, यानी डेटा कम्युनिकेशन है, ठीक है। तो ये पहली कंपनी थी, इसीलिए आपने देखा होगा कि मोबाइल अगर आप जियो से अगर आप बात करेंगे ना उस टाइम पे तो फिर आप इंटरनेट नहीं कर पाएँगे। ऐसे अभी पुराने वाले लाइन पे, नए वाले पे थोड़ी बहुत चेंजेस की गई हैं, लेकिन आज भी आप अगर आप जियो के फ़ोन पे कॉल आ जाए और बात कर रहे हैं तो उस टाइम दौरान इंटरनेट आपका बंद रहता है, ठीक है। और ये इसके बाद अभी ये अब एक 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 चीज और होती है सर्वर। सर्वर क्या होता है इसके बारे में हमने कोई चीज एक्सप्लेनेशन दिया था? Piyush, what is the server?
Sir internet provider हो कोई हम सर्वर बोल सकते हैं सर।
सर्वर क्या होता है, आप नाम सुना है?
मतलब हाँ जी सर, जहाँ पे मतलब सर्वर एंड वो होता है ना, जहाँ पे से हमारी मतलब सर्विस आ रही होती है, जो सर्विस को अ, वो कर रहा होता है, मैनेज कर रहा होता है, कंट्रोल कर रहा होता है।
भास्कर, सर्वर के बारे में बता पाएँगे? केशव, दोनों लोग बताइए। केशव आप बताएँ, क्या हम नॉर्मल कंप्यूटर को सर्वर बना सकते हैं? पीयूष, क्या हम नॉर्मल सर्वर को नॉर्मल कंप्यूटर को सर्वर बना सकते हैं? आपकी ब्रांच कौन सी है?
Sir mathematics and computing.
Okay, तो आप ये बताएँ, क्या हम अपने कंप्यूटर या लैपटॉप को सर्वर बना सकते हैं?
यस सर, हमारा लैपटॉप या कंप्यूटर अगर किसी और कंप्यूटर या किसी और नेटवर्क को कोई सर्विस प्रोवाइड कर रहा है तो हम उसे बना सकते हैं सर।
बना सकते फिर भी हम उसे सर्वर क्यों नहीं बनाते? पहले तो मैं आप लोगों को एक चीज क्लियर करूँ, अभी पीयूष अभी दोबारा सोचिए तब तक। पहले तो मैं आपको एक क्लियर करूँ, कोई भी कंप्यूटर हो, पहले सर्वर होता क्या है, अगर मोटे तौर पे समझने की कोशिश करें, सर्वर कुछ नहीं होता। सिंपली एक सिंपल सी भाषा बोलूं, आप लोग स्टूडेंट हैं क्योंकि आप पढ़ाई कर रहे हैं, मैं इस समय ट्रेनिंग दे रहा हूँ तो एज ए ट्रेनर हो गया। किसी को आप डॉक्टर बोलोगे, किसी को वकील बोलोगे, कोई खिलाड़ी है, कोई पॉलिटिशियन है, सबको कुछ ना कुछ बोलते हैं हम लोग। तो बाय डिफॉल्ट हम जो बोल रहे हैं वो चीज है, क्यों बोल रहे हैं? अल्टीमेटली ऑल आर ह्यूमन, लेकिन वो पर्टिकुलर कोई काम कर रहे हैं, इसीलिए हमने उसको वो चीज बोल दिया कि उनके प्रोफेशन के हिसाब से। उसी तरह से मैं अपने कंप्यूटर को या दुनिया के कोई भी कंप्यूटर को एक पर्टिकुलर काम के लिए डेटा दे दें, पर्टिकुलर काम के लिए उसको डेडिकेटेड कर दें, तो मेरा कंप्यूटर उस चीज का सर्वर कहलाएगा। मैं अपने कंप्यूटर को आपके कॉलेज के गेट पर एक कंप्यूटर लगाऊँ, उस कंप्यूटर में कुछ सॉफ्टवेयर डालूं और सॉफ्टवेयर की मदद से मैं उस कंप्यूटर को इस काम के लिए डेडिकेटेड कर दूँ कि कॉलेज के अंदर जो भी आए जाए उसकी अटेंडेंस लगाओ, तो मेरा वो जो कंप्यूटर है आपका अटेंडेंस सर्वर कहलाएगा। ठीक है, अब सवाल ये होता है कि नॉर्मल कंप्यूटर को भी हम सर्वर सर्वर क्या होता है, जो प्राइवेट कंपनियाँ होती है कॉल आईटी की ना, वो क्या करती हैं, सॉफ्टवेयर बनाती है। उस सॉफ्टवेयर को परचेजर कौन है? BSNL एक बहुत बड़ा परचेजर है टीसीएस का। उस सॉफ्टवेयर को खरीदता है और अपने कंप्यूटर में हम लोग डालते हैं और हम यूज़, हम बनाते नहीं, हम सॉफ्टवेयर नहीं बनाते। कभी आप सोचेंगे कि अगर रिलायंस रिलायंस या महिंद्रा टेक या आपका टीसीएस है, विप्रो है, जितनी भी प्राइवेट बड़ी बड़ी आईटी कंपनी है, ये सॉफ्टवेयर बना रहे, खरीदेगा कौन? तो आपको आप बता रहा हूँ, खरीद, जैसे BSNL है, एक बहुत बड़ा परचेजर है आपके टीसीएस का, बहुत बड़ा परचेजर है विप्रो का, ये भी बहुत बड़ा, बहुत सारे सॉफ्टवेयर हम खरीदते हैं। हम सॉफ्टवेयर बनाते नहीं, उस सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हैं। जो प्राइवेट कंपनियाँ सॉफ्टवेयर बना रही हैं, वो हमें बेच के पैसा कमाती हैं एनुअली। जैसे एंटीवायरस एक्सपायर हो जाता है, उसी तरह से इस लाइसेंस से हमारे इस सॉफ्टवेयर का हम लाइसेंस फ़ीस एनुअली देते रहते हैं। तो इस तरह से उनका भी बिज़नेस चलता रहता है और हमें भी सॉफ्टवेयर बनाने की जरूरत, रिक्वायरमेंट होती रहती है। तो मैं एक सॉफ्टवेयर खरीदा, अपने कंप्यूटर को मैंने सर्वर बना दिया, ठीक है। लेकिन मेरा सवाल था कि मैं अपने कंप्यूटर को अगर सर्वर बना सकता हूँ तो फिर भी सर्वर नहीं बनाता, सर्वर कंप्यूटर मार्केट में अलग आता है, क्यों? तो अभी सईद ने कुछ लिखा है कि कंप्यूटर इज़ ओनली सर्वर, थोड़ा कंफ्यूजन है मुझे। देव ने आप लिखा है due to the lack of computing power is not mean to do that special. No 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 अगर मैं आपसे आपके सवाल आपने लिखा तो मैं इसकी बात, एक कंप्यूटर है, एक सर्वर है आपके पास में। कंप्यूटर जो है हर मायने में आपके सर्वर कंप्यूटर से बेहतर है, एफिशिएंसी में, कंप्यूटिंग पावर में, उसके हार्ड डिस्क में, सब कुछ बेहतर है। फिर भी और सर्वर कमजोर होने के बावजूद भी मैं सर्वर कंप्यूटर को ही सर्वर बनाऊँगा। अब सवाल ये उठता है, मैंने क्या बोला, कम, अगर दो एक ऐसा कंप्यूटर जिसमें सब कुछ बेहतर है एक सर्वर कंप्यूटर से, फिर भी मैं अपने कंप्यूटर को सर्वर बनाने से अवॉइड करूँगा। क्यों? सर्वर का मतलब होता है एक पर्टिकुलर काम के लिए डेडिकेटेड कर दिया। अगर आप मार्केट में ट्यूबलाइट खरीदने जाते हैं, एलईडी बल्ब खरीदने जाते हैं, तो उस पर क्या लिखा होता है, छह महीने की वारंटी। क्यों? ये अंदाजा लगाया जाता है कि एक एलईडी आठ घंटे अगर डेली जलाया जाए तो इसकी लाइफ इतने साल इतने महीने चलेगी, उस हिसाब से टाइम पीरियड लिख दिया। हम इंसान हैं, चाहे हम कोई भी दुनिया में आए हो, तो एक एवरेज एज सबकी फिक्स है, सत्तर बहत्तर साल, ठीक है ना, वो फिक्स है। तो इसलिए सर्वर कम, अब हमारा जो नॉर्मल कंप्यूटर, अगर मैं उसको सर्वर बना दूँगा, नो डाउट काम करेगा, बहुत बढ़िया काम करेगा, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन सर्वर एक पर्टिकुलर काम के लिए डेडिकेटेड कर दिया तो आप उसको एक पल के लिए भी बंद नहीं कर सकते। Again I repeat, server computer एक पर्टिकुलर काम के लिए आप डेडिकेटेड कर दोगे और वो 24 घंटे ऑन रहने वाला डिवाइस हो जाएगा। और एक जो सेमीकंडक्टर डिवाइस होती है, आप में से इलेक्ट्रॉनिक्स के भी लोग हैं, जो सेमीकंडक्टर डिवाइस होती है, अगर उसको लगातार इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो 90 days by default ideal time है, वो उसकी लाइफ एक्सपायर हो जाती है, जैसे इंसानों की, मशीनों की, सबकी, ठीक है।
तो आप अगर एक नॉर्मल कंप्यूटर को सर्वर बना दोगे तो 90 डेज़ के बाद क्या होगा? वो कंप्यूटर एक्सपायर हो, किस्मत उसकी अच्छी है कि 90 डेज़ के बजाय छह महीने चल जाए, अलग मैटर है। कहते हैं ना, इंसान की उम्र तो सत्तर साल ही होती है, लेकिन हम लोग अस्सी साल भी जीते हैं, सौ साल भी जीते हैं, ठीक है, लेकिन एवरेज हमारी सत्तर साल होती है। तो उसी तरह से जो कंप्यूटर है वो तीन महीने अगर सही तरीके तीन महीने खत्म हो जाएगा। जो सर्वर कंप्यूटर है, अब डिफरेंस क्या, सर्वर कंप्यूटर में हर चीज ड्यूल मोड में होती है, एटलीस्ट कम से कम दो होंगे, दो हार्ड डिस्क, दो पावर सप्लाई, दो कंट्रोल कार्ड। इससे ये होता है कि एक निश्चित टाइम के बाद एक बंद हो जाता है, फिर दूसरा चलता है। होपफुली कि आपको समझ में आ गया कि सर्वर कंप्यूटर क्या और नॉर्मल कंप्यूटर में कोई खास डिफरेंस नहीं, सिर्फ हार्डवेयर का डिफरेंस होता है। All are getting my point? और क्यों होता है? क्योंकि उसकी लाइफ बढ़ाई जाए, अदरवाइज वो खराब हो जाएगा, हम यूज नहीं कर सकते। Piyush, are you getting my point? Yes, सही समझ में आ गया?
Yes sir.
Practical actually क्या, हम लोग जो चीजें है ना, बुक्स नॉलेज एक अलग चीज है। नो डाउट कि आप एक महँगी चीज खरीदोगे, सर्वर ढाई तीन लाख से कम का नीचे का सर्वर नहीं आता। तो अब एक महँगी चीज खरीदोगे तो कंपनी क्या करती है, चलो भाई महँगी ले तो दो चार चीज फालतू दे दो, उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। लेकिन आप क्या है, हर चीज ने डबल लगाई, ठीक है, लेकिन उसके एफिशिएंसी में आपसे पैसा ज्यादा ले रहा है तो दो चार चीजें और फालतू दे देता है वो, ठीक है, ओके। अब उसी तरह से अब हम बात करेंगे जो आज का सेशन का मेन मुद्दा है कि ये ये आज का नेटवर्क आज बहुत ही सिंपल है। ये मान लीजिए पीयूष, मुझे आपकी मदद की जरूरत पड़ेगी। ये आपका कंप्यूटर आपके घर में लगा हुआ है, ठीक है, और एक बैंक का सर्वर है जो आपके पैसे के लेन देन, मान लीजिए आपका अकाउंट आईसीआईसीआई बैंक में है, सपोज करो, ठीक है ना। तो ये एक बैंक का सर्वर है, तो बाय डिफॉल्ट यही सब रास्ता होंगे, घूमते फिरते सारा यहाँ तक आएगा, ठीक है। ये एक बिल्कुल रास्ता आपका रास्ता बिल्कुल सेम होगा, ठीक है। आ, मेरा सवाल ये है कि आप ये बताएँ सभी से है, क्या जीमेल सिक्योर है, क्या फेसबुक सिक्योर है? आपको क्या लगता है ये लोग सिक्योर हैं, यस या नो? पहले आप ये बताएँ, फिर मैं आगे क्वेश्चन करूँगा। Is Gmail is secure, yes या नो?
जीमेल सिक्योर है लेकिन वो हम पे डिपेंड करता है ना हम उसको कैसे यूज कर रहे हैं।
अच्छा चलिए, depend on the level of security. अरे पीयूष, इलेक्शन का टाइम आ गया, इसका मतलब ये थोड़ी ना कि इलेक्शन वाला जवाब दे दोगे। या आप समझ लो सर, हमने तो बोल दिया कि इसकी सिक्योरिटी होगी, <laughs> ठीक है ना, ठीक है, ये तो ये आंसर को हम गलत कह तो सकते नहीं, तो ऐसा हो गया, ठीक है। अच्छा चलो, आप लोग सभी लोग ये बताओ कि दुनिया की ऐसी कौन सी साइटें होंगी जिसपे सबसे ज्यादा सिक्योरिटी दी है? देखो हंड्रेड परसेंट हम कर ही नहीं सकते, लेकिन कुछ तो होगा जिसको सबसे ज्यादा सिक्योर देने की कोशिश की जाएगी। कौन सी साइटें हो सकती हैं? बैंक सर्वर, वेरी नाइस, बिल्कुल नो डाउट।
Yes.
सबसे पहला तो कुछ दो चार सर्वर है जिसपे जितनी ज्यादा सिक्योरिटी दी जाती होगी। सबसे पहले तो बैंक सर्वर बिल्कुल सही लिखा है, ट्रांजेक्शन जो पैसे वाला है। दूसरा गवर्नमेंट से जितनी साइटें होंगी, जो पर्सनल इंफॉर्मेशन होगी, बिल्कुल सही, आप, आप बिल्कुल सही आपने आइडेंटिफाई किया, ये वो सर्वर है जो हंड्रेड परसेंट सिक्योर होगा, ठीक है। जब ये नया नेटवर्क बन गया, अब आते हैं इन सवालों को, जैसे फेसबुक सिक्योर है या what Gmail secure है या नहीं, ये भी हम अब डिस्कस कर लेंगे। मुश्किल जब पाँच से सात मिनट लगे, उसके पहले दो लाइन और मुझे बोलनी है कि मान लीजिए अब अभी तो ये चीज नई लाइन में ये हमारा कंप्यूटर हो गया। पहले क्या होता था कि एक ही जगह पे टेलीफोन होता था, ठीक है ना, लाइनें हमारी ट्रेडिशनल थी लेकिन व्यवस्था यही थी, और ये दूसरा भी टेलीफोन होता था। तो जब मैं यहाँ से नंबर डायल करता था और ये बंदा फोन उठाता है, उसकी आवाज सुन के और उससे बात करके समझ में आ जाता है कि मैंने राइट पर्सन को नंबर मिलाया है। जब गलत आदमी को मिलाता तो पता भी चल जाता ना, रॉन्ग नंबर बोल देते हैं। लेकिन अब हमारे लिए चैलेंज ये है कि अब हम भले ऑपरेट यहाँ कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे भी कोई ना कोई ऑपरेट कर रहा है, तो अब इस नई लाइन पे सबसे बड़ा चैलेंज ये होता है कि ये जो हमने जिस चीज, जिस कंप्यूटर को या जहां भी हमने कम्युनिकेशन किया, उस राइट पर्सन को मिला या नहीं मिला। The biggest challenge ये होता है, ठीक है ना। तो ये चैलेंज को मतलब अब हम कम्युनिकेशन कर रहे हैं तो बिल्कुल सामने वाला जो पर्सन है बिल्कुल सही है या गलत है, इस चीज का इंश्योर करना आज के डेट में बहुत बड़ा चैलेंजिंग काम है। यही साइबर सिक्योरिटी का पहला स्टेप आता है कि पहले तो इस बात को सिक्योर करो कि मैं जिससे कम्युनिकेट कर रहा था उसी को ही कम्युनिकेट होना चाहिए, किसी और को नहीं होना चाहिए, इस बात के लिए। इसके लिए जब नेटवर्क का स्थापना हो गई तो उसके बाद एक, एक रूल रेगुलेशन बनाया गया जिसे बोला गया प्रोटोकॉल, इंटरनेट प्रोटोकॉल, यानी इंटरनेट रूल रेगुलेशन प्रोटोकॉल। पीयूष, मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा फिर से, आप अनम्यूट हो जाइए। आप मार्केट गए और आपने एक सपोज करो एक नोकिया का मोबाइल हैंडसेट खरीदा, और खरीदने के बाद आपने उस हैंडसेट पे एक सबसे बढ़िया वो लगा दिया, कोई कवर पेज लगा दिया आईपैड का, आईफोन का लगा दिया, आईपैड का, ठीक है ना।
Yes sir.
तो मुझे आप ये बताएं, फोन क्या आईफोन का हो जाएगा?
नहीं सर।
इसमें कोई डाउट तो नहीं है ना?
No sir.
ठीक है, तो ये चीज मैं अभी रखिएगा सारे चीजें। तो जब इंटरनेट के नियम बनाए गए तो पहली बार जिस नियम को मान्यता दी गई इंटरनेट करने के लिए, उसको बोला हम लोगों ने टीसीपी। पूरी दुनिया मिलके इंटरनेट में कम्युनिकेशन सही जाए तो एक नियम बना जिसको हम बोलते हैं टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल या इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है ना। ये इंटरनेट करने का नियम है, ठीक है। समय गुजरा, सबसे बड़ा चैलेंज ये आया कि भैया हम कम्युनिकेशन तो कर रहे हैं, कभी कुछ परेशानी है, कहीं कोई डाटा चोरी कर लेता है, कभी कुछ हैक हो जाता है, इस चीज से बचें क्या? तो बिल्कुल वैसे ही जैसे कि आपने नोकिया फोन खरीदा तो सबसे पहला तो इन, इंसानों का स्वभाव है अपने फोन को प्रोटेक्शन दे, तो आपने क्या किया, एक कवर पेज लगा दिया, बैक कवर लगा दिया और स्क्रीन गार्ड लगा दिया, फिजिकल सिक्योर कर लिया। उसके बाद थोड़ी परेशानी हुई तो आपने सॉफ्टवेयर पासवर्ड भी लगा दिया। अब नए जमाने में जब तक फेस रीड नहीं करे तो, या बायोमेट्रिक रीड न करे तो, तो सिक्योरिटी बढ़ाते जा रहे हैं, लेकिन फोन की कंपनी नहीं बदल रही, कंपनी वही है। उसी तरह से जो इंटरनेट का जो नियम है वो टीसीपी आईपी है। जब जब फाइनलाइज किया गया तो ये जो टीसीपी आईपी था ये आपका फाइनल हुआ था फाइव लेयर में, पहले चार लेयर का, बाद में जब फाइनल हुआ पांच लेयर में, और इसमें समय के साथ साथ जोड़ते जोड़ते आज की डेट में साढ़े पांच लेयर और ऐड कर दिया गया, ठीक है ना। लेकिन अभी ये जो साढ़े पांच लेयर है पब्लिक डोमेन में नहीं है। पब्लिक डोमेन में एक नियम बनाया गया जिसे हम लोग बोलते हैं, आईएसओ ने एक रूल बनाया, एक दुनिया को, संगठन को, भाई सबको दुनिया में आपस में झगड़ा ना हो तो एक नियम बना जिसको बोला उन्होंने OSI reference model. This is a reference model, ये नियम नहीं है, एक रूल बनाया जिसकी मदद से सारे नियम ऐड किए जाएंगे। यानी टीसीपी आईपी में हमने कुछ और सिक्योरिटी लेयर ऐड कर रहे हैं तो मॉडल चेंज हो रहा है ओएसआई रेफरेंस, और ओएसआई रेफरेंस मॉडल अभी as per your knowledge, as per public domain में जो बोला गया है, अभी हम उसको केवल सेवन लेयर के बारे में बोलते हैं, कुछ सेवन लेयर का है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि इंटरनेट करने का नियम क्या है, किस नियम को हम फॉलो कर रहे हैं, तो आप कहोगे टीसीपी आईपी। इंटरनेट का नियम नहीं बदला, हाँ समय के साथ कुछ प्रॉब्लम आई, सिक्योरिटी हम लगाते रहे, बिल्कुल उसी तरह screen guard, back cover, software password protect, face, ये सब लगाते गए। तो उसी तरह से जो बाकी लेयरें ऐड कर रहे हैं वो सॉफ्टवेयर मैनर में अटैक कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ये मैं डायरेक्टली यहाँ पे आ रहा हूँ, अभी यहाँ पे दिखाता हूँ। अब जो ओएसआई लेयर सात लेयर है, ये आपको थोड़ा सा इसको वो कर लेते हैं, एक काम करते हैं, वापस आ जाइए, इसी में दिखाते हैं, ठीक है। ये सात लेयर कौन कौन से आपके स्क्रीन पे मैंने यहाँ सीक्वेंस में दिखा रहे हैं, यहाँ पे इधर आ जाइए, ये है। और इसी से फिर ये जो सातों लेयर है आपके सामने, सबसे पहला layer please do not throw sauce pizza away. तो layer number one physical, data link, network, transport, session, presentation, ये फिलहाल वो सात लेयर है जो आपके बुक्स में है। और मुझे अभी बुक्स पर आपको पढ़ाना नहीं है क्योंकि आप कंफ्यूज ना हो जाए। हम लोग फील्ड में काम करते हैं, टेवन इसके अलावा और भी लेयरें ऐड हो चुकी हैं। तो इसमें टीसीपी लेयर थी और बाद में कौन कौन लेयर ऐड हुई अपने आप आपको समझ में आ जाएगा। अब मैं मदद लूंगा पीयूष की। पीयूष, आपने नेट बैंकिंग कभी लैपटॉप या मोबाइल फोन से किया तो होगा ही।
Yes sir.
अब मान लीजिए ये कंप्यूटर है आपका, यहाँ स्क्रीन पे देखिए ये कंप्यूटर है और ये बैंक का सर्वर है। आप अपने इस कंप्यूटर से इस बैंक का अपना नेट बैंकिंग के लिए साइट खोलना चाहते हैं, ठीक है। तो आप वन बाय वन बताइएगा कि सबसे पहले काम क्या करेंगे, अपने कंप्यूटर पे नेट बैंकिंग करना है, what is your the first step?
सर मतलब फर्स्ट स्टेप बोलूँ तो बिल्कुल कंप्यूटर ऑन करूँ।
बिल्कुल कंप्यूटर ऑन हो गया, बिल्कुल रेडी है, अब आपको नेट बैंकिंग करना है।
हाँ सर, फिर उसके लिए मैं इंटरनेट एक्सेस करने के लिए अपना ब्राउजर खोलूँगा।
ब्राउजर खोलूँगा, सबसे पहला काम आप ब्राउजर खोलेंगे। ऐसा तो नहीं हो सकता कि आप म्यूजिक बटन पे दबा दें, माई कंप्यूटर पे दबा दें, एम एस वर्ड पे दबा दें।
नहीं सर,
कहाँ दबाएँगे आप? ब्राउजर।
गूगल क्रोम या ब्राउजर पे।
हाँ, बस बोलते जाइए, ब्राउजर हो गया आपका।
यस
This is the application. What is the meaning of the browser? ये क्या है? एप्लीकेशन है। पहले डिफरेंस समझते रहिए। फिर क्या करेंगे, ब्राउजर ओपन हो जाएगा तो
सर, तो ब्राउजर ओपन हो जाएगा, फिर उसमें अपनी बैंक की वेबसाइट जहाँ पे मतलब वो होगा, वो बैंक की वेबसाइट का नाम डालूँगा।
बिल्कुल अब उस जो ब्राउजर बनाया गया उसमें एड्रेस लिखने की प्रोविजन होता है। आपने W W dot I C I C I bank dot com जो भी उसके यूआरएल है, जो भी इसकी आईडी आपने उसके डालेंगे तो मेरा कंप्यूटर सबसे पहले यहाँ जाएगा, उस आईडी से इन रास्तों से होते हुए बैंक सर्वर के पास जाएगा और बैंक कहेगा अच्छा ये नेट बैंकिंग कर रहे हैं तो भैया नेट बैंकिंग के लिए ये वाला पेज है, जाके ये पेज ओपन हो जाएगा। तो जो वेब पेज ओपन होगा वो भी एक एप्लीकेशन है, नो डाउट। अब वेब पेज भी ओपन हो गया, ये सेवन लेयर तो हो गया आपका, ओके। नेक्स्ट बताओ आप।
सर वेब पेज ओपन होने के बाद मतलब अ, जब वो स्पेसिफिक पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पे मुझे मतलब अ, अपने क्रेडेंशियल्स डालने होंगे ताकि लॉगिन बटन।
लॉगिन बटन, कोई भी चीज हो, फेसबुक हो, आपका गूगल मोल हो, मेन पेज खुलने के बाद क्या करोगे आप? साइन अप करोगे ना।
यस सर, अपने क्रेडेंशियल्स एंटर करके साइन अप करूँगा login.
हाँ, तो one by one, one by one जैसे आप साइन अप, वो भी एक एप्लीकेशन होता है, लेकिन वो एक उसको हम बोलते हैं प्रेजेंटेशन।
यस।
ताला चाबी हर एक व्यक्ति का अलग होगा, आपका अलग होगा, मेरा अलग होगा। जब मैं खोलूँगा तो किसी के अकाउंट में कुछ बैलेंस होगा, किसी के अकाउंट में कुछ सेवाएँ होंगी, सबकी अलग अलग होगी क्योंकि सबके ताला चाबी अलग होगा। इसमें कोई डाउट नहीं। जब फेसबुक भी खोलेंगे, जीमेल भी खोलेंगे, ये तो स्टेप होना ही होना है ना। इसको क्या बोलेंगे? प्रेजेंटेशन। फिर आप बताइए आगे नेक्स्ट, अगर ज्यादा देर तक नेट बैंकिंग ना करें तो
यस सर, मेरा सेशन ओवर हो जाएगा तो इसलिए फिर वो मुझे हटा देता है।
क्या आपके जीमेल में होता है?
नहीं सर।
क्या फेसबुक में होता है?
नहीं सर, नो सर।
नहीं होता ना। तो अब आप बताओ सिक्योर कौन हुआ?
नहीं।
फेसबुक जीमेल तो बराबर ही हो गए। हाँ, ये बात है कि फेसबुक पे अटैक करने वालों की संख्या ज्यादा है, जब ज्यादा भीड़ होगी तो चोरी होने की संभावना ज्यादा है।
Yes sir.
लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि फेसबुक सिक्योर नहीं है, वो भी पूरी कोशिश करता है सिक्योरिटी की, लेकिन उस पे दुनिया के बिलियन कितने लोग जुड़े हुए हैं और उसमें तो कुछ ना कुछ खुरापात तो होते ही है, इसलिए अटैक हो। सेम बैंकों के साथ भी है, लेकिन बैंक में आपका इंफॉर्मेशन जब तक किसी को नहीं दोगे आपकी अटैक होने की संभावना कम होती है। फेसबुक में इंफॉर्मेशन होती है इसलिए इजिली हो जाता है, इसलिए थोड़ा बहुत इंफॉर्मेशन उसको तोड़ना पड़ता है, एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन से बचना होता है।
ठीक है, तो जो सेशन लेयर है, ये तीनों जो लेयर है ये कंप्लीटली सॉफ्टवेयर बेस है और आप अपने कंप्यूटर में डायरेक्ट करते हैं और इसको बोलते हैं user support layer, completely software base. ठीक है, यहाँ तक तो आपने ओके कर दिया। अब इसके बाद आपका डाटा का ट्रांसमिशन कैसे होता है? आपका डाटा कंप्यूटर से निकलेगा, कहाँ से निकलेगा? कंप्यूटर से करोगे तो एनआईसी कार्ड से निकलेगा या वाईफाई से निकलेगा या नियर बाई टावर से जुड़ेगा। तो ये आपका फिजिकल लेयर है। आप डाटा का ट्रांसमिशन देखिए, पहला कहाँ से डाटा निकल रहा है, मोबाइल फोन, लैपटॉप हो, और इससे निकल कर डाटा कहाँ कनेक्ट होता है, नियर बाई जो सबसे पहला कनेक्शन होता है उसे बोलते हैं स्विच, इसे बोलते हैं डेटा लिंक। वह लिंक जहाँ से आगे भेजने का प्रोसेस किया जाता है, जिससे भी घर में लिया हो आपने मॉडम लगा रखा होगा, कहीं ना कहीं ये होगा जो लोकल में आप कलेक्ट करके आगे भेजने की कोशिश करेगा। और फिर उसके बाद कहाँ निकलेगा, राउटर। राउटर को बोलते हैं नेटवर्क लेयर। एक राउटर से दूसरा, तीसरा, चौथा, सब राउटर राउटर, ठीक है। ये तीनों जो हैं आपस में इन्हें बोलते हैं नेटवर्क सपोर्ट लेयर। क्या बोलेंगे? नेटवर्क एक जगह से बिल्कुल फिजिकली मूवमेंट होगा। आपसे भी पूछा जाता है राउटर किस लेयर पे काम करता है। अभी मैंने जो बताया उस हिसाब से क्या आंसर होना चाहिए? राउटर किस लेयर पे काम करता है बता सकते हैं?
Network layer
नेटवर्क लेयर, कोई कंफ्यूजन ही नहीं है। स्विच कौन से लेयर पे काम करता है? ये स्विच है ना, कौन से लेयर पे काम?
data link layer.
Confuse नहीं होना है, ठीक है, समझ में आ गया, ठीक है। वाईफाई, ब्लूटूथ, ये कौन सा लेयर है? फर्स्ट लेयर हो गया, ठीक है। इसी तरह से हम जो यूजर नेम पासवर्ड डालते हैं कौन से लेयर पे काम करता है? सेवंथ लेयर पे काम करता है। ये पूरा का पूरा आपका फिजिकल मोड या सॉफ्टवेयर मोड में भी हो सकता है, ये जो है वायरलेस भी हो सकते हैं। ये पूरा का पूरा पार्ट ट्रांसमिशन हो गया। और ये आपका जो अब बच गया बीच वाला लेयर। तो पीयूष, क्या आप सोच के बता सकते हैं बीच वाले लेयर का क्या काम होगा? एक तो यूजर ने किया जो भी किया, एक तो जाने आने की बात हो गई, तो जो बीच वाला जो लेयर बचा ये आप ट्रांसपोर्ट लेयर, वो क्या करेगा? कुछ आइडिया लगा सकते हैं?
Sir sir शायद अगर एक बार पहुंच जाता है मतलब सिस्टम के पास तो उसके बाद सिस्टम के कौन से डिवाइस पे पहुंचाना है मतलब वो जो मैसेज है या फिर जो इन्फॉर्मेशन है
मैं अगर आपको ईमेल भेजूं तो ईमेल आप कहाँ चेक करोगे?
अपने जीमेल पे मतलब।
बिल्कुल ऐसा तो नहीं कि मैं ईमेल भेजूं, आपने फोन उठाया कान में लगाया, हाँ भाई ईमेल आ गया, ऐसा तो नहीं हो सकता ना।
हाँ। हाँ जी सर, हाँ जी।
मैं किस चीज का ट्रांसपोर्टेशन कर रहा हूं कैसे पता चलेगा दूसरे साइड पे? इसको कैसे पता चला कि पीयूष वेबसाइट खोलना चाह रहे थे? इसको कैसे पता चला कि पीयूष म्यूजिक भेज रखा है? या हम, मैं किस चीज का ट्रांसपोर्टेशन कर रहा हूं, ये यहाँ जैसे यहाँ से निकलता है कंप्यूटर यहाँ पे तुरंत इंफॉर्मेशन डाल, एक आईडी डाल देता है, ठीक है। जैसे आप वेबसाइट खोल रहे हैं तो वेबसाइट का इसमें बेसिकली पोर्ट नंबर डिफाइंड होते हैं। वेबसाइट का पोर्ट होता है एट जीरो एट जीरो, ठीक है ना, फोर फोर थ्री एफटीपी का पोर्ट होता है ट्वेंटी वन। सारे जब आप लोग सॉफ्टवेयर डेवलपर होंगे तो जब अपने वेब, वेब डेवलप पेज में जाते हैं तो उनको वेबसाइट लॉन्च करने के लिए उन्हें एक आईडी देनी पड़ती है कि मेरा ये बोर्ड जो वेबसाइट है किस पोर्ट को सपोर्ट करता है। हमें ज्यादा ज्यादा डीप में नहीं जाना, जो सॉफ्टवेयर वाले वो समझे इस चीज को, ठीक है। तो ये ट्रांसपोर्ट लेयर आपका उस चीज का डिफाइन करता है कि वो किस चीज का ट्रांसमिशन करे। मैं जैसे यहाँ पे बोल रहा हूँ तो मेरा साउंड आपको साउंड की तरह सुनाई दे, मेरा वीडियो आपको वीडियो की तरह दिखाई दे। तो जब मेरे कंप्यूटर से ये सारी चीजें निकल रही हैं, आप तक जा रही हैं, तो मेरा कंप्यूटर मेरे तीनों चीजों का आईडी आपके पास भेज रहा है और तुरंत आपका जो उधर का जूम प्लेटफॉर्म है तुरंत उसको रिटर्न सॉफ्टवेयर मैनर में ये इनका फोटो है, ये इनका साउंड है, इनकी स्क्रीनशॉट है, जो भी मैं कर रहा हूँ सारा चीज आपको दिखा रहा हूँ। क्योंकि ये काम इतना फास्ट होता है हमें पता ही नहीं चलता, ठीक है। Cyber security is nothing, every layer is the secure required. Physical layer wifi का पासवर्ड दे दो, ठीक है। डाटा लिंक, डाटा इसमें कोई एंट्री ना करे। नेटवर्क लेयर पर नेटवर्क सिक्योरिटी हो गया, ठीक है। आपका एप्लीकेशन लेयर पे सॉफ्टवेयर जो कंप्यूटर पे पासवर्ड, जैसे हम लोग ओटीपी मंगा लिया या फिर दो बार गलत डाल दिया तो इसलिए पासवर्ड लॉक हो जाए, ये सब चीजें सारी चीजें होती हैं, ठीक है। और इंजीनियरिंग की भाषा में बोले, ये जो तीनों है इसमें कंप्यूटर साइंस, एमसीए, बीसीए ये लड़कों के लिए लाभदायक हो सकता है, समझदारी हो सकती है। ये जो तीनों लेयर होते हैं साइबर सिक्योरिटी में, ये इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए फायदेमंद होता है, और ये जो बीच वाला जो लेयर होता है आईटी वाले इसका फायदा उठाते हैं, ठीक है ना। ये आपकी ब्रांच, यानी हमें जानकारी सारी होनी चाहिए, लेकिन हम चूंकि जो जिस चीज में ज्यादा पढ़ता है वो चीज को ज्यादा सपोर्ट करता है। तो cyber security nothing, every layer have the secure. उनके पास जो भी सिक्योरिटी करोगे और कोई अटैक करेगा उससे बचना है, फिजिकल अटैक करे तो पासवर्ड प्रोटेक्ट करना है।
अभी शुरू हुई, चुप हो जाओ।
यानी कोई कंफ्यूजन, आप कोई किसी को कंफ्यूजन हो तो पूछ सकता है, इसमें कोई डाउट हो तो पूछ सकता है। लेयर टू तो ठीक है, बहुत बढ़िया। अब तो मुझे लगता है कि लेयर में अब कंफ्यूजन भी नहीं होगा किसी को। है कंफ्यूजन? बुक्स में नहीं मिलेगा, बुक्स में तो आपको बिल्कुल ऐसे ही मिलेगा जो होता है ना, बड़ा आप निकलोगे टेक्निकली, आप पढ़ोगे तो अच्छा भी लगेगा बुक को, ठीक है। यानी कोई क्वेश्चन हो तो आप बता दीजिएगा। और समय के साथ आज मैं वीडियो अभी थोड़ी देर में शेयर कर दूंगा और हम लोग मंडे को मिलेंगे और अल्टरनेट डे क्लास करके अब प्रैक्टिकल सेशन करना है मुझे। तो आ, मैं आप लोगों को एक सॉफ्टवेयर दूंगा पैकेट ट्रेसर, उसको आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। और मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप सभी लोगों ने आ, सर्वर सर्वर विजिट का वीडियो शेयर किया, वो मैं नेक्स्ट टाइम एक्सप्लेन करते हुए उसी का हम लोग प्रैक्टिकल करेंगे। एनी क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। कोई कंफ्यूजन हो अभी तक? Okay okay, thank for today, have a nice day, good night.